50 most used English verbs. Guys, 50 ऐसे verbs आज आप सीखने वाले हैं जिनके बिना आप english बोल ही नहीं सकते। जी हाँ, आपको अगर english बोलनी है तो हो ही नहीं सकता कि ये verbs ना आए। मतलब ये इतने कॉमन हैं कि इनका आना बहुत ज़रूरी है अगर आप फ्लुएंट english बोलना चाहते हैं। गाइस, आज की इस Video को मैंने पांच पार्ट्स में डिवाइड किया है। मतलब कि ये जो मोस्ट यूज्ड verbs हैं उसमें सबसे पहले आप कुछ कॉमन verbs सीखेंगे, उसके बाद आप सीखेंगे ऐसे वर्ब जो आप घर पे यूज़ करते हैं, फिर आप सीखेंगे ऐसे वर्ब जो आप स्कूल में यूज़ करते हैं, फिर जो आप ट्रैवलिंग टाइम में यूज़ करेंगे, मतलब आप ट्रैवल कर रहे हैं तो क्या यूज़ कर सकते हैं verbs, फिर आप सीखेंगे कि बिजनेस सेटिंग्स में कौन से verbs यूज़ होते हैं, वो भी सारे के सारे बेसिक verbs. मतलब नींव रख रहे हैं आज आप, आज आप अपनी english को मजबूत कर रहे हैं। आज आपके लिए सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए Video में एंड तक बने रहें। मैं आपसे ये प्रॉमिस करती हूँ कि आपके लिए इन सभी verbs को यूज़ करना बहुत ही आसान हो जाएगा, सब कुछ ईजिली आपको समझ में आ जाएगा और आप इन सभी verbs को बोल पाएंगे अच्छे से, मतलब पूरे पूरे सेंटेंसेज आप बोल पाएंगे। तो बस Video में एंड तक बने रहें। My name is Kanchan, जल्दी से करती हूँ शुरुआत। Let's begin. सबसे पहले कॉमन वर्ब सीखिए, ऐसे कॉमन verbs जो बहुत ही आसान है, बस थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। पहला है हमारा टू do. अब यहाँ पर ध्यान रखने की क्या ज़रूरत होगी आपको कि अगर आप पास्ट की बात करेंगे तो did use करेंगे, हैव के साथ यूज़ करेंगे तो डन यूज़ करेंगे, ठीक है। तो पहला मीनिंग क्या है, टू परफॉर्म एन एक्शन, मतलब करना। I am doing yoga right now. तो अगर राइट now कोई काम मैं कर रही हूँ तो मैंने डू में I N G लगा दिया, I am doing yoga right now, pretty simple. आप कुछ भी कर रहे हैं तो I am doing this, I am doing that करके बोल लेंगे। दूसरी मीनिंग है to talk about the success और प्रोग्रेस ऑफ समबडी और समथिंग, कि कोई चीज़ कैसी चल रही है, कहाँ तक पहुंची है, ये सारा पूछना है तो भी आप डू का यूज़ करते हैं। How is the business doing, how is the business doing, मतलब बिजनेस कैसा चल रहा है, ठीक है। फिर है हमारा टू बी। अब जो टू बी है, जब आपसे कोई कहे वर्ब टू बी, तो आप ये ना सोचे कि सिर्फ इसमें बी है, इसमें इज भी है, इसमें एम भी है, इसमें आर है, वॉज है, वर है, ये सब इसी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब जो होता है ना वो एग्जिस्ट होना होता है, लाइक होना जिसे हम बोलते हैं। तो he is my cousin, he is my cousin मतलब वह मेरा चचेरा भाई है। अब यहाँ पर अगर मैं सब्जेक्ट I use करूँगी, मान लीजिए कोई भी सेंटेंस हो आई यूज़ करूँगी तो एम कर दूंगी, I am a teacher, I am a trainer, ठीक है। पास्ट की बात करेंगे और ही ही है तो मैंने वॉज यूज़ कर लिया, दे है तो वर बोल दूंगी, they were my cousins, okay. और आर यूज़ कर लेंगे, you, you are my cousin, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम टू हैव पे आते हैं। यहाँ बहुत ध्यान रखिएगा, ये जो हैव है यहाँ आपको दो एग्जाम्पल्स दिख रहे हैं, आई और वी, दोनों के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं, ठीक है। मतलब देखिए पहले टू ओन और होल्ड, मतलब कोई चीज़ पास होना, अपना होना, आपकी कोई चीज़ अपनी है। जैसे आई हैव टू कार्स, मतलब मेरे पास दो कार्स हैं, तो आई हैव. अगर मैं आई की जगह शी यूज़ करूँ तो मैं शी हैव नहीं बोलूँगी, ठीक है, मैं बोलूँगी she has, she has two cars. तो अगर आप ही या शी या किसी का नाम ले रहे हैं तो आप हैज़ यूज़ करेंगे। आई के साथ हैव, यू के साथ हैव, वी के साथ हैव, दे के साथ हैव, लेकिन ही, शी, इट के साथ हैज़, ठीक, पास होना के सेंस में। दूसरी मीनिंग टू एक्सपीरियंस, मतलब अनुभव करना। तो अभी पास्ट की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे, we had a good time together, हमने साथ में अच्छा समय बिताया। अगर प्रेजेंट की बात करेंगे तो हम बोल देंगे we are having a good time together, हम साथ में अच्छा समय बिता रहे हैं, तो हैव में आई एन जी लगा देंगे। तो हैव को बेस फॉर्म समझिएगा। अगर आप ही शीट के साथ यूज़ कर रहे हैं तो हैज़ यूज़ कीजिएगा, पास्ट में जा रहे हैं तो हैड यूज़ कर लीजिए, ठीक है। अब आगे अगले पे वो है to ask, to say something, to gain information, मतलब पूछना। Did you ask your teacher, क्या तुमने अपनी टीचर से पूछा क्या, when your homework is due, कि होमवर्क कब ड्यू है, मतलब कब देना है, कब दिखाना है। फिर दूसरी मीनिंग है to request something from someone, मतलब कुछ करने को बोलना। जैसे आप बोलते हो कि उससे बोलो कि वो कर दे, ठीक है, तो वहाँ पर आप आस्क यूज करेंगे, ask him to do that. तो उसी तरीके से dad asked me to clean my room, dad ने मुझसे मेरा रूम क्लीन करने को बोला। फिर है अगला टू गेट। टू गेट का मतलब है टू रिसीव, पाना या मिलना। बहुत सारे मीनिंग्स हैं, एक एक वर्ब के बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं, किसी का एक, किसी के दो, किसी के तीन, चार, पाँच, छः, गेट के तो बहुत सारे हैं, बट आप जितनों को समझ जाए उनको यूज़ करना शुरू कर दें। तो अभी क्या है टू रिसीव, पाना या मिलना। Have you got your toy yet, क्या तुम्हें तुम्हारा खिलौना मिल गया। दूसरी मीनिंग टू ऑब्टेन और फेच, मतलब ले आना। So can you get my sweater from the closet for me, क्या तुम मेरे लिए क्लोजेट से मेरा स्वेटर ला सकते हो। फिर है टू अंडरस्टैंड, समझना। जैसे आप बोलते हो आई डिडंट अंडरस्टैंड, आप वहाँ बोल सकते हो I didn't get. So I didn't get what you said, आपने जो कहा मुझे समझ में नहीं आया। अगला है टू गो, मतलब जाना। I am going to an event next weekend. ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा नेक्स्ट वीकेंड मतलब अगले सप्ताहांत मैं एक इवेंट में जा रही हूँ, बट मैं तो अगले सप्ताहांत जा रही हूँ, तो मैंने I am going क्यों यूज़ किया। तो जैसे आप हिंदी में बोलते हैं ना कि मैं अगले हफ्ते आ रही हूँ, अगले महीने जा रही हूँ, बट आप बात फ्यूचर की करते हुए भी प्रेजेंट का ही तो यूज़ कर, कर रही हूँ। द सेम वे english में भी है कि अगर प्लान्ड है तो आपने आई एम गोइंग बोल दिया, क्योंकि प्लान्ड है ये हो रहा है तो प्रेजेंट में बोल रहे हैं फ्यूचर की बात, फिर भी हम प्रेजेंट वाला ही फॉर्म यूज़ करेंगे आई एम गोइंग। फिर अगली मीनिंग टू लीव, मतलब निकलना। इट्स ऑलरेडी टेन, दस बज चुके हैं, आई हैव टू गो, मुझे जाना है।
फिर है टू से, मतलब कहना या बोलना। What did you से, क्या कहा तुमने, क्या बोला तुमने, तो दोनों ही मीनिंग्स हैं। टू कन्वे इंफॉर्मेशन, बोलकर या लिखकर सूचना देना, बोलकर या लिखकर सूचना देना। तो ये मैं क्यों कह रही हूँ, देखिए the website says the museum opens at eight. Website बोल नहीं रहा, लिखा है। जैसे कोई दवा आप लेते हैं तो दवा पर जो लिखा है उसको जब आप किसी से बताएंगे तो आप बोलेंगे दिस बॉटल, मान लीजिए वो बॉटल में है, this bottle says, this book says, ठीक है। तो इस हिसाब से आप यूज करेंगे, ये ध्यान रखिएगा, इसे यूज कीजिएगा। सो द वेबसाइट सेज मतलब वेबसाइट पर क्या लिखा है, द म्यूजियम आठ बजे खुलता है, आई मीन म्यूजियम आठ बजे खुलता है। फिर है to hear, to take in a sound with your ears, मतलब सुनना। Did you hear that noise, क्या तुमने वो शोर सुना, क्या तुमने वो शोर सुना। बेसिकली here का यूज हम तब करते हैं जब हम कोई चीज़ सुनने की कोशिश नहीं कर रहे, अपने आप से हमारे कानों में आ रही है। जब हम सुनने की कोशिश करते हैं तो लिसन का यूज करते हैं। फिर दूसरी मीनिंग क्या है, दूसरी मीनिंग है टू बी अवेयर ऑफ, ठीक है, मीनिंग वही है सुनना। Did you hear about Rupesh's new car, क्या तुमने रुपेश की नई कार के बारे में सुना। सो गाइज, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और उससे भी ज़रूरी चीज़, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने सब्सक्राइब कर भी रखा है तो भी जाकर बेल आइकॉन ज़रूर चेक करें, ऑल पर क्लिक करें। The next one is to know, मतलब जानकारी होना। Did you know that Rupesh got a new car, क्या तुम्हें जानकारी थी, क्या तुम्हें पता था कि रुपेश ने नई कार ली। दूसरी मीनिंग जानना, लगभग सिमिलर ही है, जानकारी होना, जानना। I have known Rupesh for seven years, मैं रुपेश को सात सालों से जानती हूँ। तो आप किसी को कितने समय से जानते हैं उसके लिए आप हैव नोन ये वाला स्ट्रक्चर यूज करेंगे, ठीक है। चलिए अब है टू नीड, मतलब टू रिक्वायर, ज़रूरत होना। आई नीड अ पर्स, क्यों चाहिए मुझे पर्स, मुझे पर्स चाहिए, पर्स की ज़रूरत है टू कैरी माई मनी, जिसमें मैं अपना मनी कैरी कर सकूँ। चलो अगला है टू वांट, मतलब चाहना। आई वांट अ पेट, मुझे एक पालतू जानवर चाहिए। I want something, I want this, I want that, I want a toy, pretty simple. अगला है टू लाइक, मतलब पसंद करना या पसंद होना, अच्छा लगना, ठीक। She is nice, she is nice, I like her, वो अच्छी है, मैं उसे पसंद करता हूँ, ठीक, वो मुझे अच्छी लगती है। फिर है टू लव। अब देखिए लाइक और लव में फ़र्क देखिए, कोई चीज़ आपको पसंद है लाइक यूज़ कीजिए, कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, आपको बहुत अच्छी लग रही है तो लव यूज़ कीजिए। टू लाइक अ लॉट, बहुत पसंद होना। There are a few movies, कुछ ऐसी मूवीज़ हैं दैट आई लव वॉचिंग, जो मुझे देखना बहुत अच्छा लगता है। फिर है अगले meaning to have deep romantic और इमोशनल फीलिंग्स फॉर।
प्यार करना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए example, I know your dad is strict, मुझे पता है तुम्हारे पिता स्ट्रिक्ट है, but remember that he loves you, लेकिन याद रखना कि वो तुमसे प्यार करते हैं। I love Rupesh, मैं रुपेश से प्यार करती हूँ। I want to marry him, मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। अब है आगे टू थिंक, मतलब सोचना। What are you thinking about, तुम किस बारे में सोच रहे हो। What are you thinking about, हमने अबाउट भी लगा दिया साथ में। दूसरी meaning to have an opinion और बिलीव, जिसे हम कहते हैं लगना, मुझे लगता है, कैसे बोलेंगे? I think, ठीक है। तो मैं सोचती हूँ वो भी I think, मुझे लगता है वो भी I think, मुझे नहीं लगता I don't think. I don't think the colour blue looks good on me, मुझे नहीं लगता कि ये जो नीला रंग है वो मुझ पे अच्छा लगता है। अगर आपको ऐसी ही वीडियोस और चाहिए तो कमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर लिखिए, या फिर जो भी आपका टॉपिक है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं उन पर वीडियोस लेकर आ जाऊंगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि वीडियो पांच पार्ट्स में डिवाइडेड है, तो सेकेंड पार्ट क्या कहता है, English verbs फॉर होम, जो आप घर पे यूज़ करते हैं। टू कुक मतलब खाना पकाना। My dad loves to cook, मेरे पिता को खाना बनाना बहुत पसंद है। फिर आगे टू ईट, अब खाना बना है तो खा भी लेते हैं, इसका मतलब होता है खाना। Do you want to eat pizza और नूडल्स, तुम्हें पिज्ज़ा खाना है या फिर नूडल्स खाने हैं। अगला है टू ड्रिंक, मतलब पीना, कोई भी लिक्विड आप पिए, ठीक है। Don't forget to drink water right after you wake up, उठने के तुरंत बाद पानी पीना ना भूलें। फिर है टू स्लीप, मतलब सोना। I don't need to sleep, मुझे नहीं सोना है। I don't need to sleep मतलब अभी मुझे सोने की ज़रूरत नहीं है। अगला है to clean up. To clean up में देखिए मैंने ब्रैकेट्स में आपको लिखा है, मतलब आप सिर्फ क्लीन यूज़ करें तो भी चलेगा। साफ सफाई करना। Clean your room before I come back, मेरे वापस आने से पहले अपना कमरा साफ कर लेना। When will you clean up the mess on the kitchen counter, kitchen counter पर जो मेस है, जो गंदगी है, उसे तुम कब क्लीन करोगे। अगला है टू वॉच, मतलब देखना। You can watch TV for 45 minutes only, तुम केवल 45 मिनट टीवी देख सकते हो। गाइस अगर आप नहीं जानते तो आपको बता दूं, मेरा ऐप भी है English Connection नाम से, प्ले स्टोर पर जाएं, इंस्टॉल करें, वहां आपके लिए कोर्सेज हैं, एक्सप्लोर करें। अगला टू ओपन मतलब खोलना। I can't open this jar, मैं ये जार खोल नहीं पा रही हूँ। Can you help, क्या तुम मदद करोगे। ओपन द विंडो प्लीज, खिड़की खोल दो प्लीज। डोर है तो भी ओपन का यूज करें। फिर है टू क्लोज मतलब बंद करना। He closed the door firmly, उसने अच्छे से दरवाज़ा बंद कर दिया। फिर तीसरा पार्ट क्या है, English verbs for school. School में क्या कॉमन verbs हैं, देखिए टू लिसन, सबसे पहले सुनना। सुनना भी होता है, साथ में ध्यान रखें बात मानना। अगर आप बोलते हो वो मेरी बातें नहीं मानती तो आप बोलेंगे she doesn't listen to me, ठीक है, वहां भी आप लिसन यूज करेंगे। Did you listen to the news, क्या तुमने आ, समाचार सुना।
She doesn't listen to me, वो मेरी बात ही नहीं मानती, देखो आ गया ये। फिर है टू लर्न, मतलब सीखना। I am learning English, इसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज्ड हैं। सीखना और सिखाना देखिए अलग है। लर्न मीन्स सीखना, मतलब कोई और सिखा रहा है, आप सीख रहे हो, then you are learning. ये है to study, to devote time to an academic field, मतलब अध्ययन करना। अब स्टडी में कुछ भी आ जाएगा, आप पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, बट अध्ययन कर रहे हैं। How long have you been studying English, आप English कब से सीख रहे हैं। Don't disturb हर, उसे डिस्टर्ब मत करो। She is studying for her exams, वो अपने एग्जाम्स के लिए पढ़ाई कर रही है। फिर है टू रीड, इसका मतलब हो गया पढ़ना। Can you read me a story, क्या तुम मुझे एक स्टोरी पढ़कर सुना सकते हो? तो read me a story, all right. फिर है to write, to mark words on a surface, मतलब लिखना। Write your name at the top of the paper, paper के टॉप पर अपना नाम लिखो, जो ऊपरी पोर्शन होता है। फिर है to assign, to give a job और टास्क टू समवन, जिसे हम कहते हैं सौंपना या देना। तो होमवर्क आपको जो मैम देती हैं, आपके टीचर्स देते हैं, वो असाइन करते हैं। The teacher assigned us so much homework, teacher ने हमें बहुत होमवर्क दिया है। अब वो verbs जो आप ट्रैवलिंग करते हुए यूज़ करेंगे, तो सबसे पहले टू ट्रैवल मीन्स यात्रा करना, to go from one place to another, एक जगह से दूसरे जगह जाना, specially over a long distance. All right, I love travelling by train, मुझे ट्रेन से ट्रैवलिंग करना, यात्रा करना बहुत पसंद है। फिर है अगला टू एक्सप्लोर। एक्सप्लोर मतलब जब आप कुछ नई चीज़ें सीखने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि मैंने यहाँ लिख रखा है छानबीन करना, जब आप कोशिश करेंगे तभी तो कुछ सीखेंगे। To travel through a new place in order to learn about it, ठीक है। As soon as we arrived on the island, जैसे ही हम आइलैंड पर पहुंचे, we were eager to explore, हम एक्सप्लोर करने के लिए ईगर थे। फिर है टू टूर, टूर मतलब दौरा करना या भ्रमण करना। To travel around a place, for example on holiday, छुट्टी पे हैं आप, और टू परफॉर्म, परफॉर्मेंस है मान लीजिए कोई, टू एडवर्टाइज समथिंग, कुछ एडवर्टाइज करना है आपको, तो she toured the country promoting her book, अपनी बुक को प्रमोट करते हुए उसने देश का भ्रमण किया। Next to visit, to visit मतलब मिलने जाना या आना, to go see someone और something. I am visiting my mother next week, मैं अगले हफ्ते अपनी माँ से मिलने जा रही हूँ। नेक्स्ट है टू राइड। देखिए घुड़सवारी कर रहे हैं तो भी आप राइड का यूज़ करेंगे, आप बाइक वगैरह चला रहे हैं, to travel in a vehicle specially as a passenger, ये है तो आप राइड का यूज़ करेंगे। आप बाइक चला रहे हैं, साइकिल चला रहे हैं तो भी आप राइड का यूज़ करेंगे। अगर आप कार चला रहे हैं तो आप राइड नहीं कर रहे हैं, आप ड्राइव कर रहे हैं। बट अगर आप कार में बैठे हैं साथ में तो आप राइड कर रहे हैं, ड्राइवर ड्राइव कर रहा है। उसी तरीके से आप बस में बैठे हैं तो ड्राइवर बस चला रहा है, वो ड्राइव कर रहा है, बट आप राइड कर रहे हैं। She rides the bus to school every day, मतलब वो चला कर नहीं जाती, बैठ कर जाती है।
ये फ़र्क बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखिएगा। बाइक पे बैठ के कभी ना बोलें I am driving. All right, next है to camp, as a verb use कर रहे हैं, कैंप तो आप जानते हैं। To stay in a tent और कैंपर, कैंपर होता है वो कार या गाड़ी जिसमें कि आप अंदर रह भी लेते हैं और मस्ती भी कर लेते हैं ऑल। सो तंबू लगाना हम बोलेंगे। Let's camp in the mountains this weekend, चलो इस वीकेंड हम पर्वतों में कैंपिंग करते हैं। फिर है टू फ्लाई। अब टू फ्लाई हमारे पर होते तो हम उड़ लेते, लेकिन जब हम उड़ रहे हैं तो किसमें उड़ रहे हैं? एरोप्लेन में उड़ रहे हैं, ठीक है। To move through the air, उड़ना, हवाई जहाज में जाना, ठीक है। So I am flying from London to New York. अगर आप प्लेन से जा रहे हैं तो आप बोलेंगे I am flying, तो लंदन से न्यूयॉर्क मैं फ्लाई करके जा रहा हूँ, that means aeroplane से। देखिए english बोलने के लिए प्रैक्टिस करना ज़रूरी है। प्रैक्टिस किस चीज़ पे करें तो मैं आपको बताती हूँ, ये वन थाउजेंड सेंटेंसेस हैं, इसमें आपको साथ में बोल बोल कर प्रैक्टिस करनी है और उससे आपकी english बहुत ज़्यादा इंप्रूव होगी। यहाँ पर आई बटन पर आप क्लिक करके इसे पा सकते हैं या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। नेक्स्ट है to board, to get on a ship, train, plane, bus etcetera. मतलब प्लेन या शिप इत्यादि पर चढ़ना जब आप बोर्ड करते हैं। Passengers are waiting to board, passengers चढ़ने के लिए इंतजार कर रहे हैं। नेक्स्ट है टू स्टे, मीन्स ठहरना। I am staying at a hotel, ठीक है, मैं होटल में ठहर रही हूँ। नेक्स्ट है टू कैच, मतलब पकड़ना। To be in time for a bus, जैसे आप बस पकड़ें, ट्रेन पकड़ें, प्लेन पकड़ें, आप कैच का यूज़ करेंगे। I must go, मुझे निकलना चाहिए। I have a train to catch, मुझे ट्रेन पकड़नी है, ठीक। अब हम आ जाते हैं इस पार्ट में English verbs फॉर बिजनेस। अब देखिए कितना इंपॉर्टेंट है ये। टू कॉन्टैक्ट, सबसे पहला वर्ब क्या है इसमें? To contact, to communicate with someone, संपर्क करना। I have been trying to contact you all day, मैं पूरे दिन तुमसे संपर्क करने की कोशिश करती रही। फिर क्या है? To advertise, to promote something in a public medium, जिसे हम कहते हैं प्रचार करना। How to advertise a business for free on the internet. So internet पर यहाँ ये प्रश्न है ना, तो how to advertise a business मतलब एक बिजनेस का प्रचार कैसे करें फॉर फ्री, फ्री में, ऑन द इंटरनेट, इंटरनेट पर। आगे है टू वर्क, टू वर्क का मतलब है टू हैव अ जॉब, नौकरी करना, ठीक है। तो वैसे तो आप वर्क का मतलब जानते हैं काम करना, बट नौकरी करने के लिए भी हम यूज करते हैं। I work at the bank, मैं बैंक में काम करता हूँ। टू बाय मतलब खरीदना। Where did you buy that dress, वो ड्रेस तुमने कहाँ से खरीदी। कोई भी चीज़ खरीदने की बात करेंगे बाय हो जाएगा, ठीक है। अगला है टू सेल, इसका ऑपोजिट, आपने खरीदा, अब बेचने की बात करते हैं हम। I recently sold my bike, मैंने अभी हाल फिलहाल में अपनी बाइक बेच दी।
अगला है टू सबमिट, मतलब जमा करना। I have to submit my report to the manager by four in the afternoon. मुझे मेरा जो रिपोर्ट है वो जमा करना है, मैनेजर को जमा करना है, वो भी दोपहर के चार बजे तक, ठीक है। आगे है टू एक्सप्लेन, मतलब समझाना, व्याख्या करना जैसे हम कहते हैं। Can you explain this to me, क्या आप मुझे ये समझा सकते हैं और विवरण दे सकते हैं इसका। फिर है टू सेंड, मतलब भेजना। Let me just send this email, मुझे ये ईमेल भेज देने दो या मैं इसे भेज देता हूँ, ये भी सेंस होता है लेट के साथ जब हम सेंटेंसेस बनाते हैं। फिर है टू पे, मतलब भुगतान करना। I will pay for the tickets, I will pay for the tickets, अगर ऐसे बोलो तो इसमें मैं स्ट्रेस दे रही हूँ आई विल पे, मतलब मैं दूंगी टिकट्स के पैसे, ठीक है। फिर है टू फिनिश, इसका मतलब होता है पूरा करना, ख़त्म करना। We have just finished the project, हमने अभी अभी प्रोजेक्ट कंप्लीट किया है, पूरा किया है, ठीक है। सो गाइज ये थे आज के वो इम्पोर्टेंट verbs जिन्हें सीख के आप अपने english की नींव को मजबूत करते हैं। मैं चाहती हूँ कि आप प्रैक्टिस करते रहें। किसी भी चीज़ को अगर आपने एक बार सीखा तो वो आपके जहन में तभी टिकेगी जब आप बार-बार उसको सीखेंगे। तो गाइस प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है। इन सभी verbs के साथ प्रैक्टिस कीजिए, कमेंट सेक्शन में लिखिए, डायरी में लिखिए, कहीं भी लिखिए, प्रैक्टिस कीजिए और सेंटेंसेस बनाइए। मैं मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में, तब तक आप करते रहें प्रैक्टिस। जय हिंद।